हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही popular medicine oxyspray nasal spray के बारे में। जी हाँ, Oxyspray Nasal Spray खासकर जब आपका नाक बंद हो जाता है, नाक जाम हो जाता है, नाक में जकड़न हो जाती है, तो उसे बंद नाक को खोलने के लिए ये स्प्रे दिया जाता है और ये बंद नाक को तुरंत खोलने के लिए बहुत ही असरदार स्प्रे माना जाता है। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे Oxyspray Nasal Spray के अंदर क्या मेन एपीआई, मेन कंटेंट मिला होगा, इसका उपयोग क्या-क्या होता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका साइड इफेक्ट, इसका प्रिकॉशन, इसका डोज, मतलब इस स्प्रे की हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, Oxyspray का नेजल स्प्रे मेनली इसमें जो मेन एपीआई मेन कंटेंट होगा वो होता है डियर Oxymetazoline हाइड्रोक्लोराइड। जी हाँ, Oxymetazoline हाइड्रोक्लोराइड जो कि 0.5 mg के अमाउंट में इस स्प्रे में मिला होगा। मैन्युफैक्चर की बात कर लें तो बहुत ही अच्छी कंपनी जाइडस कैडिला के द्वारा बनाई जाती है। 30 डिग्री के बिलो स्टोर करते हैं और 10 ग्राम के नेजल स्प्रे के बॉटल की कीमत 240 एमआरपी होती है डियर। बात करेंगे उपयोग की, मेनली Oxyspray डॉक्टर कब देते हैं? मेनली जब आपका नाक क्या हो जाता है, बंद हो जाता है, यानी ब्लॉक्ड नोज से, बंद नाक से आपको तुरंत राहत देता है। जो बंद नाक आपके किस कारण से हुआ था, इंफेक्शन के कारण से हुआ था नेजल चैम्बर में, साथ ही साथ कोल्ड के कारण भी बंद नाक हो जाता है, या अदर जो भी एलर्जी है रेस्पिरेटरी की उसके कारण जब आपका नाक बंद हो जाता है, नाक जाम हो जाता है, वो नाक की जो नैरो वेसल्स होती है वो क्या होती है, डायलेट हो जाती है, तब जाके आपका नाक बंद हुआ। तो उसी बंद नाक को खोलने के लिए यह स्प्रे बहुत ही अच्छा विकल्प माना जाता है। बात करेंगे काम कैसे करता है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है। देखिए, जो Oxymetazoline इसमें मिला होता है वो नेजल सिक्रीशन को रिड्यूस कर देगा। जी हाँ, नेजल सिक्रीशन को रिड्यूस कर देगा और जो नाक की जो नैरो वेसल्स हैं वो क्या थी, पहले डायलेट थी इसीलिए नाक बंद था, उनको कॉन्स्ट्रिक्ट कर देगा, सिकोड़ देगा, जिससे आपका जो बंद नाक है वो खुल जाएगा और आपकी जो भी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है वो भी आपको ठीक कर देगा। तो कुछ इस प्रकार से जो हमारी बंद नाक ऑब्स्ट्रक्टेड होती है फिर बाद में उसे नॉर्मल कर देता है। बात करेंगे डोजेस की, तो मेनली इसका डोज 1 से 3 डोज आप इसको नॉस्ट्रिल में दिन में 2 बार इसको स्प्रे कर सकते हो, या आपके डॉक्टर जितने बार बताएँगे उस हिसाब से आपको लेना होगा। बात करेंगे इससे जुड़े कुछ प्रिकॉशन की, तो जितना भी डोज बताया जाए उससे ज्यादा कभी नहीं यूज करें, बच्चों की पहुंच से दूर रखें, इसे इस्तेमाल करने से पहले इसका लेबल अच्छे से जरूर पढ़ें, साथ ही साथ इसे कूल ड्राई प्लेस में और सनलाइट से दूर रखें और इसे यूज करने से पहले अच्छे से बॉटल को सेक कर लें। बात करेंगे इससे जुड़े कुछ साइड इफेक्ट की, तो इसे लेने के बाद थोड़ा सा नाक बह सकता है, रनी नोज हो सकता है, थोड़ा सा छींक वगैरह आ सकता है।
सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका Oxyspray Nasal Spray. जी हाँ, एक ऐसा नेजल स्प्रे जो कि बंद नाक से तुरंत आराम देने के लिए दिया जाता है और इसका असर भी देखने को मिलता है। इस स्प्रे की जानकारी कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला स्प्रे, अगला सिरप किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा। इसी तरीके से और मेडिसिन, टैबलेट, सिरप की जानकारी चाहिए तो इस प्लेलिस्ट को भी जरूर विजिट कीजिए। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.